हेलो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागता है हमारे चैनल उत्राघंट त्रिशिष्टी में और आज हम यहां पर बात करने वाले हैं भवानिसा के बारे में तो इससे पहले हमने सुदर्संसा को पढ़ लिया था और भवानिसा को भी हम आज लगबग पूरा एक वी पूरी जी ने अलग-अलग तीथी दिये इनके बनने की 6 जून दिये एक ने 7 जून दिये तो थोड़ा सा यहां पर कन्फ्यूजन है तो 6-7 जून आप ध्यान रखेंगे इतना डीप लिए से आएक पूछेगा नहीं तो जून 1869 में सुदर्संसा की मृत्यों हो जाती है ल ज़ना ऐसा ना हो कि क्या हो मेरे राज्य में युद्eln की स्थिति उत्पन हो जाए या अंग्रीट को मेरे राज्ये पे कबजा कर लें टो सुदर्संसा कि मुझे अपना उत्राधिकरीया चुन है तो उस समय जो रानियां होती थी और एक होती थी दासियां ठीक है खवास कह लीजी ये दासियां कह लीजी तो रानियों से जो उत्पन संतान थी उनको कहा जाता था असल पुत्र क्या कहा जाता था असल पुत्र कहा जाता था और जो खवास या दासियों से उत्पन संतान होती थी उनको कहा जाता था, कम असल सन्तान, ठीक है? क्या कहा जा था कम असल संतान. तो जो केवर असल पुत्र होते थे उनको ही पिताकि संपती में उचित भाग मिलने का नियम था, अधिकार था हुआ उसमय केवल, और जो कम असल पुत्र होते थे, उनको बस इतना दिया जा對了 तीहरी राजय को कहीं फिर से ब्रिटीस राजय में न मिला दे या ऐसा भी हो सकता है कि जो उसके सारे जितने भी कम असल पुत्र हैं वो आपस में लड़े और यह क्या हो यहां पर तनाव की स्थिति उत्पन हो जाए उसके राजय में इसलिए उसने 1832 में सुधर संसा ने 1832 मे क्याय करने चर्ण जिकरे में केमजर यंग को एक पत्र लिखा और पत्र लिखा कि यदि मेरी राणियों में से कोई बी मेरा कोई पुत्र उत्पन्न रहों तो मेरे जेष्ट करना दिया जाए और जेष्ट कम असल पूत्र कों था भावानी सिंग ठीक है तो बाद में जो भावानी सा के नाम से सासन करेगा तो सुदरसन सा ने 1832 में एक पत्र लिखा मेजर यंग को और लिखा कि अगर मेरी रानियों में से कोई भी पुत्र उत्पन नहों अईसा इछो लिखा उसने के इतियासकार यान पर सीव परसाड डबराणी जी उन्हों लिखा कि उस समय संभाता ऐसा हो SAKता हो कै कि कोई उनकी रानी प्रेग्नेट हो और एसा अनुमान लगाया गिए कि जो pregnant रानी थी बाद में जो उसका पुत्र होता है वो भी मर जाता है तो सुदरसंसा ने लिगा था कि हाँ क्या पता आने वाले समय में मेरा कोई असल पुत्र हो जाए उस कंडिशन में तो असल पुत्र को क्या बनाया जाएगा राजा लेकिन अगर मेरा कोई असल पुत्र उत्पन ना हो तो उस कंडिशन में भवानी सिंग को क्या बना दिया जाए राजा बना दिया जाए लेकिन यहाँ पे दिक्कत क्या थी जो एक खनेटी रानी थी सुदरसंसा की एक रानी थी खनेटी रानी और जो ये भवानी सिंग के हम बात करें इनकी माता का नाम था गुण देवी तो जो एक खनेटी रानी थी ये भवानी सासे क्या करती है द्वैस रखती थी और ये नहीं चाहती थी कि भवानी सिंग क्या बने राजा बने खनेटी रानी चाहती थी एक अन्य वेक्ति को राजा बनाना जिसका नामता सेर सिंग तो ये अन्य किसी खवास का बेटा था अन्य अब जून 1869 में राजा की मृत्य हो जाती है और मई 1869 में देखिए एक महने पहले ही देखिए किस तरीके से आपे राणी खनेटी आपे चाला की चलती है और एक फरजी आदेश पतर लिखवाती है और उस आदेश पतर में लिखा होता है कि राणी खनेटी जी के पुत्र के म और इस पत्र पे राजा के राजा की क्या मार दी गई मोहर लगा दी गई लेकिन इसमें साइन नहीं थे राजा के इस पत्र में क्या थे राजा के साइन नहीं थे तो खनेटी रानी ने राजा के मरने से ठीक एक महापूर्व लगबग मैं 1869 में पत्र लिखा उसमें लिखा कि सेर सिंग को ही राजा ने क्या कर दिया है अगला उत्रादीकारी घोसित कर दिया है और इस पर मोहर लगा दी लेकिन साइन नहीं थे और जैसे ही जून 1869 में यहां पर राजा की मृत्य होगी सुदरसंद सा की सेर सिंग सेर सा के नाम से गद्दी पर बैढ़ जागा टीरी साध में राजा किसको बनना था भावानी सिंग को बनना था लेकिन बन कौन गया यहां पर शेयर सिंग यहां पर राजा बन गया है अब थोड़ा सा बहुती साहथी पर किर्थिकर आ च्छल कपट इसके मन में बिल्कुल नहीं था अपने भाइयों के परति बीसके मन में कोई بھی द्वेस्त नहीं रखेगा इसके पड़ती बलकि इसके साथ क्या करेगा अच्छा ब्योहार ही करेगा तो भावानी सिंग ने क्या क्या ब्रिटी सरकार से संपर्क बनाया और हेंडिरे यह को पत्र बेजे किसको हेंडिरे को पत्र बेजे और लिखा कि यहां पे बहुत ज़्यदा लूट मार हो रही है क्योंकि जब खनेटी रानी ने सेर सिंग को राजा बनाया तो इन्होंने क्या क्या परजा पर बहुत अत्याचार करना शुरू कर दिया यहां पर जितना भी धन था राज को उसको लूटना शुर इंट्रेस्टिंग करेक्टर है विल्सन का ठीक है पहाड़ी विल्सन हुलसीन साप के नाम से भी हम इने जानते हैं एक्जामे परसनी भी आया कि उत्तरकासी की जो हरसिल सेप की परजाती है वो विल्सन किसके दोरा विक्सित कहीं गई तो फ्रेडरिक विल्सन इनका पूरा मिल्सन भी क्या करेगा अपने आगे की जो अंग्रेज अधिकारी हों अधिकारी हैं उन से सफभर बनाएगा क्योंकि 살 को इसके बापने ठेका दिया था क्यांहें का वनों का ठेका दिया था भहवानी सिंग के के परियासों से भावानी सा को फिर राज्य वापस मिल जाता temps यहां बहुत लंबे कहानी लेकिन डिटेल मेंगे कि इतना एक जाम में नहीं आएगा तो भावानी सिंग को राज्य मिल जाता है हेंडरी रेमजे के मदद से तो हेंडरी रेमजे क्या करता है आता है टीरी दरबार में और सेर सिंग को कुछ समय के लिए दून में नजर बंद कर देता है ताकि विवाद की स्थिति उत्पन नहों और एक सनद परदान करता है 6 सितंबर 1869 को और भावानी साह को 27 सनद मिल जाती है कब 6 सितंबर 1869 को और भावानी साह फिर क्या करते है एक दिन चुनते हैं अपने लिए राजिये बिसे का वो होता है 25 अक्टूबर 1869 का तो जो 27 सनद थी 6 सितंबर 1869 ये थोड़ा ध्यान रखेंगे कि गड़वाल के राजा की मृत्य हो चुकी है और उसका कोई भी असल पुत्र जीवित नहीं है जिसका जिक्र में आपको भी तक कर रहा था उसका कोई भी असल पुत्र जीवित नहीं था फलता गड़वाल इलाके का स्वामित्यों पुना बृतिस सरकार के प्राप्त हो गया है किन्तु भूतपुरु राजा की बृतिस सरकार के पड़ती किसकी सुदरसंसा की 1857 में उन्होंने जो राजभक्ती दिखाई थी बृतिस सरकार के पड़ती और उस बक्ती की ध्यान में रखते वे उनकी सेवाँ को ध्यान में रख तो क्या लिखा है यहां पर कि भई उसका कोई असल पुतर जीवित नहीं है और इस इलाके का स्वामित तो फिर से ब्रिटिस सरकार को क्या हो गया प्राप्त हो गया लेकिन सुदर्संसा ने जो मदद करी उसको हम ध्यान में रख रहे हैं इसलिए क्या कर रहे हैं भवानी विदाएं सुरक्षा उपलब्द होगी जो राजा को किरपजा को उपलब्द है ब्रिटिस गडवाल को गडवाल राजे की अंतर के सणके बनाने का अधिकार रहेगा यहां राजी राजा को इस हर्थ पर दिया जा रहा है कि राजा ब्रिटिस सरकार के साथ अच्छा करी थी ग्यार अक्टूबर 1869 को हेंडरी रामजे ने सिर्नगर के तैसिलदार रुद्र तत्मंद को टीरी में भेजा तब तक वा व्यवस्ता करता रहा जबता की राजा का राजे विसेग नहों हालांकि सनद मिलने के दिनी भावानी सिंग को राजे प्राप्त हो चुका थ दिन कब का था 6 सितंबर का लेकिन उसने अपना जो राजे विसे करना समझा वो एक सुब दिन का इंतजार किया और वो सुब दिन था 25 अक्टूबर 1869 का तो ये इस परकार से आप सनद है ये तिथी आप ज्यान रखेंगे 6 सितंबर 1869 की और 25 अक्टूबर वाली तिथी भी आपको ध्यान रखनी होगी चलिए थोड़ा डिरेक्ट फैक्ट पे चलते हैं भावानी सिंग में इतने डिटेल है नहीं तो 1869 से 1871 तक सासन करेंगे सुदरसंसा ने अपने जीवन काल में पुत्र भावानी साग को राजा गोसित कर दिया था जितने भी फैक्ट अब यहां रखेंगे सेर सिंग यह किसी अन्यक हवास का यहां पर पुत्र था 6 सितंबर 25 अक्टूबर यह भी यह दिति आपको याद रखनी है तो भावानी सिंग की माता का नाम गुण देवी था जो कि कटोच कुल की कन्या थी ठीक है यह भी हो गया है 6 जून 1869 सुदरसंसा की मौत क टिहरी गडवाल स्टेट्स रिकॉर्ड रजिस्टर टू में मिलता तो यह पुस्तक बहुत महत्यपून है मिया प्रेम सिंग की ध्यान रखेंगे आप गुल्दस्ते वाली ठीक है यह आसानी से याद हो जानी चीए आपको क्योंकि पहले विसका जिक्र हम कर चुके हैं इस हेंड्री रेमजे के द्वारा हुआ आठ सितंबर 1869 को रेमजे ने टीरी आगमन पर भावानिशा को सनद परदान करी और राजे भार देगने की गोशना करी सनद का मतलब क्या सीदे सीदे परमान पत्रों सर्टिपिकट दे दिया कि हाँ अब से तुम क्या हो इस टीरी रखना है भावानिशा सरल एमम धार्मिक सादू प्रकिर्ति के राजा थे ये भी किलियर हो चुका है सेड़सा मात्र 9 महने गदी पर बैटा हेंडरी ने बिद्रों के बैसे सेड़सा को देरादुन में नजर बंद कर दिया था कुस समय के लिए 1860 में गवर्नर लॉड कैनि और उसमें उनकी पत्नी लेडी कैनिंग टीरी राजे से होकर मसूरी आई थी सासन प्रभंध की बात करें यहां पर तो कुसल सासक नहीं थे ये कौन भावानिशा सारा राज ये दीवानों के भरुष से छोड़ दिया था जिससे क्या हो गया दीवान लाल सी और अत्याचार जौन पूर प्रगने के लोगों को भहवानी सा के खिलाब भराका दिया था ब्रिटिस सरकार द्वारा इस विद्रोड़ को सांत किया गया तो पुरस्तन बंद सकता है राज ये की आये का मुख्य सुरोथ क्या है भूमिकर था 1861 में हेंडरी रेमजे ने अठूर के किसानों के लिए 12 अना बीसी की भूब यहस्ता करवाई थी और इसका जिक्र हमने सुदरसन साके समय भी किया था ध्यक्ति का नाम बदरी सिंग्स असवाल ने किया था १ए यहां पतलो हो रहे हैं यह ठेकेदार जो जागिरदार लोग हैं वह परजा का उत्पिळन कर रहे हैं utilizar tax भूल रहे हैं उसमें मैंने आपको बताया था received इस सट्री अवtoire हो याए तो निया पर से नाली भूमी पर बार occupation डेना है हेंडरी रेम्जे के परियासों से यहां पे लाग हुई बिवा की बात करें तो मंडी की दो राजकमारे उसे हुआ तो नॉर्मल सी बात है दो चार बिवा तो उनके रहते ही थे मंडियाली रानी जो बड़ी रानी थी इनका पुत्र परतापसा ठीक है अगले राजा मारे यही होने वाले और हिंडरु जी रानी चोटी रानी थी इनका पुत्र विक्रम सिंग इसके अत्रिक्ति भवानिसा के छे पुत्र और भी थे तो मंडी की दो राजकमारे उसे भी वहा मंडियाली रानी आपको यहां पर ध्यान रखना क्योंकि यह परतापसार से हमारा कनेक्शन रहेगा इनका वनों के ठेके की बात करें तो 1860 में विल्सन को 4 वर्स के लिए वनों का ठेका दिया गया फिर बिट्टी सरकार ने 1864 में 10,000 रुपे परतिवर्स ठेका ले दिया इन वनों से अंग्रेजों को खुब कमाई हुई जिस समय यह दौर चल रहा था 1859-65 के वक्त की बात है तो उस समय एक पहाड़ी विल्सन के नाम से व्यक्ति था इसने इतनी भेंकर अंधादुन कमाई करी इसने 1858 में पहले उन से ठेका ले लिया था किसे सुदर्सन सा से ठेका ले लिया था 1869 में सुदर्सन सा की मृति हो जाती है फिर 1860 में फिर विल्सन ने क्या किया भवान इसा से भी चार वर्स के लिए ठेका ले लिया और 1864 में फिर ब्रिटिस सरक्राइक्स के पास यह ठेका चली गया तो यह इतना भेंकर ब्यक्ति था देखिए यह भागी रती मतलब उतरका से दुसरे इस्तान के लिए तो यह डिरेक्ट लगा लो उत्तरकाशी टीरी वाले इलाके से पेड़ों का बहाता था और डिरेक्ट हरिद्वार में फिर पेड़ निकाले जाते थे उनसे रेलों के स्लीपर बनाये जाते थे तो विल्सन ने आपे बहुत जादा कमाई करी अं सेबों के कहां हर्शिल वाले छेत्र में तो विल्सन से बन सकते हैं पाहरों का राजा हulसिन सापके इनाम से भी ने जाना जाते हैं थोड़ा सा विल्सन को और देख लेते हैं विल्सन पे ठीक पुस्तक भी लिखी गई थी दा राजा और फरसील और इसके राइटर है तो वहां पर बता रहा है कि किस प्रकार से जो पुस्तक यहां पर लिखी गई और कि प्रोवी काटले को ने उपरी गंगा नहर का निर्मान करवाया था जिन्होंने तो इसके बारे में डीटेल में आपको वहां पर पढ़ाया था जब लुसिंग टन वाला टॉपिक हम पढ़ किया था तो उन्हीं के जीवन पर आदारीत है कौन सी गार्डन ऑफ फूल्स राइटर है रोबर्ट हचीसन और राजा और फरसिल के राइटर भी कौन है रोबर्ट हचीसन तो वनों का ठेका हो गया यहां पर अब देव परियाग पाट साला 1862 में देव परियाग में सस्कि वह हिंदी की प्रारंबिक पाट साने खोली जा चुकी थी तो कुमाओं की जो विद्याले निर्यक चिकते कैप्टन इसमित कैप्टन इसमित इतना नाम हमेरा एक्जामीन यहां लेकिन फिर भी थोड़ा समझने के लिए सही रहता है कैप्टन इसमित ने राजा को 1862 में पत अगले वीडियो में मिलते हैं अगले राजा के साथ धन्यवाद